Hello friends, welcome back to the new episode on this channel. आज हमारे qms या क्वालिटी मैनेजमेंट सीरीज का लास्ट वीडियो है, जिसमें हम आज कवर करेंगे capa. capa मतलब corrective action and preventive action. अब इसको capa क्यों कहते हैं? क्योंकि इसमें हमारा दो पार्ट्स आते हैं, एक पार्ट है CA और एक है PA। CA का मतलब होता है corrective action और PA का मतलब होता है preventive action. मतलब हमारा जो capa है वो होता है हमारा corrective action and preventive action. अब ये इन दोनों का क्या मतलब है? Corrective action का मतलब है कि जो भी हो चुका है, what ever happened, उसको कैसे करेक्ट किया जाए। बाई एलिमिनेटिंग रूट कॉज, कि जो भी हुआ है उसके रूट कॉज को एलिमिनेट करके उसको करेक्ट किया जाए। दूसरी तरफ preventive action का मतलब है कि प्रिवेंट रिकरेंस, कि ऐसा कभी भी दोबारा ना हो, उसको कैसे रोका जाए, वो हमारा preventive action का पार्ट है। मतलब corrective action है जो उसके जो रूट कॉज है उसको एलिमिनेट करने के लिए यूज किया जाता है, जबकि preventive action उसको दोबारा होने से रोकने के लिए। जैसे एग्जाम्पल दें, अभी एग्जाम्पल से पहले एग्जाम्पल से मैं आपको इसके तीन चीज़ें समझाता हूँ। असल में जैसे यहाँ पे मैंने बताया आपको कि corrective action and preventive action इसके दो पार्ट्स होते हैं, बट अगर हम देखें तो हमारा capa में एक और एक्शन आता है, correction. Correction इसे हम लोग immediate action भी कहते हैं। दूसरा corrective action, थर्ड आता है preventive action. Correction क्या है कि जो भी कुछ हो गया है उसको कैसे तुरंत ठीक किया जाए। मतलब मान लीजिए एक एग्जांपल से आपको इन तीनों चीज़ों के बारे में बताता हूँ। मान लीजिए एक घर है, उसकी छत पे कोई बच्चे खेल रहे हैं, ये घर है और ये छत पे बच्चे खेल रहे हैं। अब यहाँ से ये गिर जाते हैं। अब correction का क्या मतलब है कि इस बच्चे को हॉस्पिटल लेके जाना, हॉस्पिटल लेके जाना उसका correction है, immediate action है। मतलब जो भी कुछ हुआ है उसको इमीडिएट कैसे ठीक किया जाए, उसको जो चोट लगी है उसको ट्रीट किया जाए, यह है उसका corrective action. अब सॉरी correction, immediate action. अब सेकंड में आता है corrective action. अब इसका रूट कॉज एनालिसिस होगा कि ये बच्चा गिरा तो गिरा क्यों, इसको चोट लगी तो चोट क्यों लगी। लोगों ने देखा कि यहाँ पे जो इसकी बैरिकेडिंग है, यानी कि जो बैरियर है वो बहुत छोटी है, जिसकी वजह से बच्चे वहाँ से गिर सकते हैं। तो इस घर का जो छज्जा है वो ऊंचा किया जाए, मतलब बैरिकेडिंग बड़ी करी जाए, सो that बच्चे इस पे खेलें तो गिर ना पाएँ। ये हो गया इसका corrective action. अब preventive action का मतलब क्या है कि सोसाइटी में जितने भी घर हैं सभी के छज्जे ठीक कराए जाएं, सो that कहीं पर भी बच्चे ना गिरें। मतलब correction is the immediate action, जो भी कुछ हुआ है उसको कैसे इमीडिएटली ठीक किया जाए या उसके स्प्रेड को बढ़ने से रोका जाए। जैसे यहाँ पे बच्चा गिरा उसको हॉस्पिटल लेके जाना क्यों ज़रूरी था, क्योंकि अगर उसको हॉस्पिटल लेके नहीं जाते तो उसको कुछ भी हो सकता था, उसको कोई भी डैमेज हो सकता था या उसको खून ज़्यादा बह सकने से और भी सीवियर चीज़ें हो सकती थी। सेकंड corrective action मतलब जहाँ पे भी हुआ है, यहाँ पे मुझे रूट कॉज पता चला कि छज्जे छोटे हैं तो उसको मैं बड़ा करूँगा, उससे वो मेरा corrective action हो जाता है। अब preventive action का मतलब है ये एक यूनिवर्सल एक्शन है कि कहीं पर भी ऐसा कुछ ना हो। तो ये हमारा एक सिंपल एग्जांपल से मैंने आपको बताया कि what is correction, what is corrective action and what is preventive action. अब इसमें एक और चीज़ आती है कि मुझे कैसे पता चलेगा कि what is correction, या मुझे क्या corrective action लेना है या क्या preventive action लेना है। तो इसके पीछे क्या है, हम सबसे पहले करते हैं इवेंट को एक्सप्लेन।
इवेंट का मतलब जैसे कोई deviation है, ओएस है, ओटी है, या इंसिडेंट है, या मार्केट कंप्लेंट है, या कोई recall है, उसे हम इवेंट कहते हैं। अब इवेंट को हमें सबसे पहले एक्सप्लेन करना पड़ेगा। इसके लिए हम क्या करते हैं, फाइव डब्ल्यू वन एच इस टूल का यूज करते हैं। मतलब what, when, where, who and why, ये पांच चीज़ें हम एक्सप्लेन करेंगे सबसे पहले इवेंट के बारे में, और लास्ट में देते हैं हम हाउ, कि हम इसको कैसे ट्रीट कर रहे हैं। अब जैसे मैंने बताया <clears throat> कि बच्चा गिर गया, ये हो गया व्हाट, गिर गया। व्हेन, वो खेलते हुए गिर गया। वेयर, घर से, घर की छत से गिर गया। हु, इसे किसने पता किया, हो सकता है वहाँ पे कोई बाहर घूम रहा था उसने पता किया, या, अ, और भी कुछ लोग हो सकते हैं उन्होंने बताया, कि घर वालों ने बताया, उसके साथ जो बच्चे खेल रहे थे उन्होंने बताया। ये हो गया हु। वाई, अब यहाँ पे आता है मेरा रूट कॉज। इस रूट कॉज के बेसिस पे मैं बताऊंगा how I, I am going to delete या how I am going to treat it. तो सबसे पहले <clears throat> जब हम इन छह चीज़ों को एक्सप्लेन कर लेते हैं, उसके बाद हमें पता चलता है कि हम, अ, अ, जब मैं इन चार चीज़ों पे आता हूँ, व्हाट, व्हेन, वेयर, हु, इसके बेसिस पे मैं correction करता हूँ, मतलब immediate action करता हूँ। मतलब जैसे मैंने कहा बच्चा गिर गया, बच्चा गिर गया, इ-, बच-, छत से खेलते हुए बच्चा गिर गया, मैंने इतने क्वेश्चंस का आंसर दिया। अब मुझे वहाँ पे immediate action आइडेंटिफाई करना है कि तुरंत मुझे क्या करना चाहिए। यहाँ पे मैं इसका इंतज़ार नहीं करूँगा वाई का, मतलब immediate action is the action which have to be taken on the spot. जैसे मैंने कहा बच्चा गिर गया अगर छत से, उसे चोट लगी है, तो मुझे उसे हॉस्पिटल लेके जाना ही है, मैं पहले इन्वेस्टिगेशन नहीं करूँगा, सबसे पहले मैं उसे लेके जाऊँगा हॉस्पिटल, सो that उसका मैं इलाज करा पाऊँ। फिर जब मैं वाई और वाई पे आ जाऊँगा, इस वाई से मुझे रूट कॉज पता चलेगा। अब इस रूट कॉज के बेसिस पे मैं corrective action and preventive action identify करूँगा। क्यों? क्योंकि जब तक मेरे पास रूट कॉज नहीं होगा मैं उसको ट्रीट नहीं कर पाऊँगा, मैं उसको एलिमिनेट नहीं कर पाऊँगा। इसीलिए ये जो है corrective action and preventive action is the post investigational, uh, tool, जबकि जो मेरा correction है ये पोस्ट इवेंट टूल है, प्री इन्वेस्टिगेशनल टूल है। अब एक और चीज़ यहाँ पे आती है कि हम ये भी कह सकते हैं कि correction और corrective action is the post action, uh, tool, मतलब कुछ हो जाने के बाद ही हम उस पर लेते हैं, जबकि preventive action is a proactive approach.
मतलब कुछ भी होने से पहले या कहीं और ऐसा ना हो जाए उसके लिए मैं प्रोएक्टिवली काम करूं। अब इसमें एक और चीज़ आती है कि हम कहें कि मुझे आखिर इस capa की ज़रूरत क्या है। तो CAPA is required as continuous improvement tool. CAPA की मुझे रिक्वायरमेंट है क्योंकि मुझे कंटिन्यूस इम्प्रूव करना है अपने आप को, अपनी सोसाइटी को, अपने ऑर्गेनाइजेशन को। अब इसके लिए मैं capa का यूज करता हूँ। अब इससे क्या होता है कि देयर इज ए प्रोबेबिलिटी कि इस capa के अगेंस्ट मैं एक चेंज कंट्रोल इनिशिएट करूँ जिससे मैं अपने सिस्टम को इम्प्रूव कर पाऊँ। अब होता क्या कि जब भी मैं कहता हूँ continuousimprovement, अब मैंने इसके अगेंस्ट capa ले लिया। अब इस capa, जब भी मैं कहता हूँ कि मैंने capa ले लिया, ये ये बताता है कि किसकी क्या रेस्पॉन्सिबिलिटी है। मतलब मुझे अगर कोई टास्क करना है तो ये मेरी रेस्पॉन्सिबिलिटी है, ये मेरे capa में असाइन हो गया। लेकिन अगर कोई कहता है कि मैंने capa ले लिया है इसलिए मैं तुरंत उस एक्शन को ले सकता हूँ, या मुझे उसके अगेंस्ट कोई और qms टूल को ज़रूरत नहीं है, तो वो गलत है। मतलब अगर इस capa के अगेंस्ट मैंने कहा कि मुझे फैसिलिटी में कोई मॉडिफिकेशन करनी है या किसी एसओपी में रिवीजन करना है, तो उसके लिए मुझे चेंज कंट्रोल की ज़रूरत पड़ेगी। आप किसी capa के अगेंस्ट डायरेक्ट कोई डॉक्यूमेंट या फैसिलिटी मॉडिफाई नहीं कर सकते, आपको उसके लिए चेंज कंट्रोल लेने की ज़रूरत है। मतलब इस capa के थ्रू हमारा चेंज कंट्रोल एनरूट होगा। अब यहाँ तक तो बात आई कि मेरे ये ये एक्शंस हैं और ये मुझे कैसे आइडेंटिफाई करने चाहिए या मुझे क्यों आइडेंटिफाई करने की ज़रूरत है। लेकिन सब, अब सबसे बड़ा क्वेश्चन ये आता है कि मेरे पास कितने तरह के एक्शंस हो सकते हैं। कैसा? मैंने कहा correction है, मेरे ये तीन तरह के एक्शंस तो हैं, लेकिन मैं इन्हें कैसे इम्प्लीमेंट कर सकता हूँ या मैं इन्हें कैसे डिफाइन करता हूँ। ये हमारे पास चार तरह के capa होते हैं, मतलब चार तरह के एक्शंस को मैं capa में इंक्लूड कर सकता हूँ। First elimination, second substitution, third engineering, fourth administrative, administration. अब इसका क्या मतलब है कि ये मेरे चार तरह के एक्शंस होते हैं जो हमारे continuousimprovement या capa का पार्ट होते हैं। अब ये कैसे हैं? एलिमिनेशन, जो भी मेरा रूट कॉज है मैं उसी को ख़त्म कर दूं। जैसे मैंने एग्जांपल दिया था, बच्चा छत से गिर गया, उसकी वजह से उसे चोट लग गई। अब वहाँ पे मेरा एलिमिनेशन क्या हो सकता है, या तो मैं उस बच्चे को हटा दूँ, या मैं उस छत को हटा दूँ, या घर को हटा दूँ।
ये मेरा एलिमिनेशन है। ये हमारा कहते हैं कि ये जो है परफेक्ट capa है, बट हर जगह फिजिबल नहीं होता। क्यों? क्योंकि अगर ना तो मैं बच्चे को ख़त्म कर सकता हूँ, ना ही मैं घर को ख़त्म कर सकता हूँ। ये एक ज़रूरी नहीं कि हर टाइम फिजिबल रहे। हाँ, बहुत केसेस में होता है कि अगर मुझे पता चले कि इस तरह का काम करने से मुझे चोट लग सकती है या मेरा नुकसान हो सकता है तो मैं उस काम को नहीं करता। ये मेरा एलिमिनेशन है, लेकिन ये हर हर जगह एलिमिने हम फिजिबल नहीं कर सकते। इसके अगेंस्ट हमें रिस्क एनालिसिस करनी होती है कि उससे कितना रिस्क है और कितने बेनिफिट्स हैं। रिस्क टू बेनिफिट रेशो मुझे कैलकुलेट करने होते हैं, उसके बेसिस पे मैं ये चार तरह के एक्शंस आइडेंटिफाई करता हूँ। अब सेकंड है सब्सटीट्यूशन, मतलब एलिमिनेट नहीं कर सकता हूँ तो मैं उसे किसी और चीज़ से सब्सटीट्यूट कर दूँ। जैसे बच्चा छत से गिर गया, अब आ, वो छत पे क्यों गया? क्योंकि उसे खेलने की जगह वहीं पे मिली, तो मैं उसे सब्सटीट्यूट कर सकता हूँ कि मैं सोसाइटी में एक पार्क अरेंज करा दूँ या इस तरह का कोई और जगह बना दूँ जहाँ पे बच्चे सेफली खेल सकें। लेकिन ये भी हर जगह फिजिबल नहीं होता। अब पता चला मैंने तो सब्सटीट्यूशन में कह दिया कि मैं पार्क की जगह बनाऊंगा, लेकिन सोसाइटी में इतनी जगह ही नहीं है कि वहाँ पे बच्चे खेल पाएँ या वहाँ पे मैं एक कोई पार्क बना पाऊँ। तो थर्ड आता है मेरे पास इंजीनियरिंग अप्रोच। इंजीनियरिंग का मतलब क्या है कि मैं वहाँ पे किसी तरह का इंजीनियरिंग वर्क करा के, वहाँ पे कोई बैरिकेडिंग करके या किसी तरह के टूल्स लगा के उसे बचा सकूँ। अब इसमें क्या है कि ये जो है मोस्ट प्रोबेबली फिजिबल हो और मैक्सिमम जगह ये फिजिबल होता है। जैसे मैंने एग्जांपल दिया कि बच्चा छत से खेलते हुए गिर गया, तो मेरे पास एक इंजीनियरिंग अप्रोच आ जाती है कि हाँ मैं वहाँ पे बैरिकेडिंग कर दूँगा, बड़ी ऊंची मजबूत बैरिकेडिंग कर दूँगा, उससे वो बच्चे नहीं गिरेंगे। ये मेरे पास एक इंजीनियरिंग अप्रोच आ गई, इससे भी मेरे पास एक capa जनरेट होता है। फोर्थ आता है मेरे पास एडमिनिस्ट्रेशन। एडमिनिस्ट्रेशन का मतलब होता है कि मैं कोई एसओपी बना दूँ, कोई डॉक्यूमेंट बना दूँ, या मैं वहाँ पे कुछ पोस्टर्स लगा दूँ कि यहाँ पे खेलना मना है, मैं लिख दूँ बच्चे छत पे नहीं जाएंगे। मैंने अप्रोच लगाया, लेकिन ज़रूरी नहीं कि वो चीज़ फॉलो हो, उसके लिए मुझे और भी ज़्यादा चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी। जैसे अब अनजाने में या कोई इग्नोरेंस के चलते वहाँ पे बच्चा चला भी जाए तो मैं उसे कैसे प्रोटेक्ट करूँगा, इसके लिए भी मुझे और सारे टूल्स लगाने पड़ेंगे। इसका ये जो होता है एडमिनिस्ट्रेशन, इसे कहते हैं कि ये लीस्ट एक्टिव या लीस्ट यूजफुल टूल है, बट बहुत सारी जगह पे एडमिनिस्ट्रेटिव टूल्स ही यूज किए जाते हैं। इसकी भी एक्सेप्टेंस है, लेकिन इसकी एक्सेप्टेंस है जब हम इसे किसी और टूल के साथ इम्प्लीमेंट करते हैं। जैसे मैं अगर कहता हूँ कि मैं बच, मैं ऊपर जा, बच्चों का जाना रोक दूंगा, मैं छत पे जाना, बच्चों को जाने नहीं दूंगा, उसके लिए क्या है कि मैंने वहाँ पे एक बोर्ड लगा दिया कि यहाँ पे बच्चों का खेलना मना है, बच्चे ऊपर नहीं जा सकते। दूसरा, वहाँ पे भी मुझे इंजीनियरिंग अप्रोच लगानी पड़ेगी कि मैं वहाँ पे कोई डोर लगा दूँ जिसकी वजह से बच्चे ऊपर जा ही ना पाएँ। तो मतलब एडमिनिस्ट्रेटिव अप्रोच जब तक बाकी तीन अप्रोचेज के साथ ना लगे वो एक्टिव नहीं है, वो पूरी तरह से वर्किंग नहीं है। इसलिए कहते हैं कि administrative approach is the least या लास्ट ऑप्शन है। और जब भी मैं बात करता हूँ कि वहाँ पे चोट लगने की या फिर हेल्थ से रिलेटेड है, तो एडमिनिस्ट्रेटिव के बाद आता है हमारा पीपीई, पर्सनल प्रोटेक्टिव इक्विपमेंट। यानी कि मैं अगर ये कहता हूँ कि मैंने बच-, बच्चों को पीपीई दे दिए हैं, मैंने उन्हें हेलमेट्स दे दिए, मैंने उनको नी गार्ड्स दे दिए, एल्बो गार्ड्स दे दिए, इस जो है लीस्ट एक्टिव हैं, मतलब ये एडमिनिस्ट्रेटिव के भी बाद आते हैं। इस तरह के CAPA is are going to be not acceptable at any chances. तो इसका हमेशा जब भी मैं कहता हूँ पीपीई दिए या एडमिनिस्ट्रेटिव अप्रोच लगाया, तो उसके साथ मुझे बाकी तीनों अप्रोचेज में से कोई ना कोई अप्रोच लगानी पड़ेगी। ये तो है मेरे कितने टाइप के मेरे capa होते हैं या मैं कितने तरह के एक्शंस ले सकता हूँ। अब इसमें जो है एलिमिनेशन, ये परफेक्ट capa होता है बट हर जगह फिजिबल नहीं है। सब्सटीट्यूशन सेकंड प्रायोरिटी होती है, लेकिन ये भी हर जगह फिजिबल नहीं है। तो मोस्ट ऑफ द टाइम हम लोग इंजीनियरिंग अप्रोच और एडमिनिस्ट्रेटिव अप्रोचेज के थ्रू ही capa को इम्प्लीमेंट करते हैं। अ, अब इसमें एक और चीज़ आती है कि मेरा जो है capa का या corrective action and preventive action का स्प्रेड कितना होता है। जैसे मैंने पहले बताया था कि corrective action is taken at site of action, या साइट ऑफ इवेंट, जहाँ पे भी इवेंट हुआ है उसी साइट पे मैं corrective action लेता हूँ। But preventive action is universal. इसका क्या मतलब है कि हम पता चले मेरा कोई मशीन में प्रॉब्लम आई थी तो corrective action मैं सिर्फ उसी मशीन पे लेता हूँ, लेकिन preventive action का मतलब क्या है कि उसके जैसी जितनी भी मशीनें हैं मैं उन सभी को कवर करके चलूँगा। मान लीजिए वर्किंग करते हुए मेरी कोई मशीन ख़राब हो जाती है, मशीन में कुछ डैमेज आ जाए या फिर ब्रेकडाउन आ जाए, ब्रेकडाउन किसी भी तरह का हो सकता है, चलते चलते मशीन का रुक जाना एक ब्रेकडाउन है। मशीन वर्किंग करते करते डैमेज या फिर ब्रेकडाउन में आ गई। अब मेरा correction क्या होगा कि जो भी वहाँ पे आसपास में प्रोडक्ट है उसको मैं वहाँ से रिमूव करूँगा। सबसे पहले प्रोडक्ट को रिमूव या फिर कवर करूँगा। ये मेरा correction में आ जाएगा, immediate action में आ जाएगा। साथ ही साथ इंजीनियरिंग को या मेंटेनेंस टीम को इंटीमेशन जाएगी कि मशीन जो है ख़राब हो गई है, उसको ठीक किया जाए। अब वर्किंग मेंटेनेंस टीम आके उसको ठीक करेगी। हो सकता है उसमें कुछ प्रॉब्लम रही हो जिसे वो एलिमिनेट करेगी, कोई प्रॉब्लम है उसे एलिमिनेट करेगी। ये दो चीज़ें मेरा correction का पार्ट आ जाती हैं। अब आ, मुझे उसका रूट कॉज इन्वेस्टिगेशन करना पड़ेगा। अब इस रूट कॉज इन्वेस्टिगेशन में कुछ भी रूट कॉज आ सकता है। मान लिया कि उसका जो है आ, ये आया कि मोटर में कुछ प्रॉब्लम आ गई थी, मोटर जो है चोक हो गया था या मोटर ख़राब हो गई थी, मोटर डैमेज हो गई। इसके पीछे रीज़न क्या था कि वो जो है प्रिवेंटिव मेंटेनेंस में कवर नहीं थी। ये मेरा एक रूट कॉज आ गया कि प्रिवेंटिव मेंटेनेंस में कवर ना होने की वजह से मेरे मोटर या मशीन का मोटर डैमेज हो गया, जिसकी वजह से मशीन चलते चलते बंद हो गई। अब मेरा corrective action क्या आएगा कि सबसे पहले मैं उस मोटर को ट्रीट करूँगा, उस मोटर को रिप्लेस कर सकता हूँ। ये मेरा corrective action में आ जाएगा, मोटर को रिप्लेस किया जा सकता है और उसका क्वालिफिकेशन या फिर वेरिफिकेशन किया जाएगा। ये मेरा corrective action में आ गया। अब preventive action में क्या आ जाएगा कि इस तरह की जितनी भी मशीनें यूज हैं या ऐसी कोई भी मशीनें जिसमें मोटर यूज होता है, उन सभी के preventive action में, सॉरी preventive मेंटेनेंस में मैं मोटर को कवर करूँगा। या इसका मतलब जितनी भी मशीनें हैं मेरे पास जिनमें कि मोटर यूज होता है, सभी के लिए मुझे प्रिवेंटिव मेंटेनेंस चेकलिस्ट को अपडेट करनी पड़ेगी, जिससे कि मैं उनका मोटर को प्रिवेंटिव मेंटेनेंस में कवर कर पाऊँ। ये मेरा preventive action में आ जाएगा। सो आई गेस इसके साथ ही आपको ये जो capa का चैप्टर है, ये एक बहुत ही मेजर चैप्टर है, बहुत ही इम्पोर्टेंट चैप्टर है, ये समझ में आया होगा। और अगर आपको ये चैप्टर समझ में आता है, ये वीडियो समझ में आया, तो ये वीडियो आप लाइक ज़रूर करें, साथ ही साथ अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you.